बाई एक बात मैं आपको पहले से भी बताताइ चलो इसमें आपको जो gaming performance ट्रिखने को मिल जाए है कि मैंला काफी चकास आ पर आपको इसमें gaming performance मिलेगी और इसमें आप gaming करकर आप Asus ROG Phone 2 को भी बूल जाओगे तो क्या हाल है दोस्तों आपको तो मालूम ही है PC के बाद जो gaming का सबसे ज़्यादा मज़ा आता है वो आता है tablet पर अगर उसके specifications अच्छे हो तो और दोस्तों काफी सारे जो professional gamers होते हैं वो tablet पे भी gaming करते हैं और उससे streaming भी करते हैं और दोस्तों काफी सारी बड़ी-बड़ी कमपनिया tablets manufacture करने पर काम भी कर रहे हैं जैसे Samsung, Apple, Huawei यहीं सब और दोस्तों Apple का iPad जो एक flagship tablet है उसको compete करने के लिए अब Samsung अपनी tablet की जो S7 वाली series है उसका एक नया tablet Samsung tablet S7 Plus लाँज करने के तयार ही कर रहा है दोस्तों यह जो S7 Plus tablet है मालब mind-blowing specifications के साथ आने माला है और काफी तगड़ा वाला यह tablet होने वाला है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung Galaxy Tab S7 Plus की specifications के बारे में और इसकी India launch rate और price के बारे में लेकिए आना इससे पहले अगर आप चैनल पर नहाँ है तो फटावर्चे 500 subscriber, cross कर रहा दो और इस वीडियो का हम टार्गेट रखते हैं 10 लाइक का तो चलो भाई चलो भाई, देख अपने क्या करता हूं तो भाई, आपर सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके display की तो भाई, इसमें आपको मस्त वाली याने 12.4 इंच की Super AMOLED display देखने को मिल जाएगी जिसका resolution होगा 2800 x 1752 pixels तो भाई, ये जो display होने माले, ये काफी smooth होने माले obviously, वो जो S Pen की functionality होते हैं जिसके लिए Samsung जाना जाता है और popular भी है वो इसमें भी आपको supported मिल जाएगी अब बात कर लेते हैं RAM और storage की तो इसमें आपको 6GB RAM slash 8GB RAM और 128GB storage slash 256GB storage ये दोनों वेरियंट्स आपको इसमें देखने को मिल जाएगे तो मादब काफी अच्छा है इसमें आपको कोई storage बगेरा की दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी तो आगे बात कर लेते हैं camera की तो इसमें आपको पीछे की तरफ dual rear camera का setup देखने को मिलेगा 13 plus 5 Megapixel का 7 में इसमें आपको आगे की तरफ 8 Megapixel का selfie camera देखने को मिल जाएगा ये एक tablet है इसमें आप 64 Megapixel का camera expect नहीं कर सकते हैं ये जो specifications है camera की एकदम बरोबर है आगे बात कर लेते हैं battery की तो भाई इसमें आपको जो battery मिलने माले माला गजब इसमें आपको 10,090 mh की बड़ी सी battery देखने को मिल जाएगी माला काफी बड़ा सा यहां पर battery backup होने माला है और battery काफी कम drain करेगी और plus point यह इसमें आपको 45W की fast charging का support देखने को मिल जाएगा यह battery के मामने में इस बार Samsung ने काफी अच्छा गिया battery भी बड़ी दिया और fast charging का support भी इसमें आपको दे दिया है यहां पर आपको इसमें gaming performance मिलेगी और इसमें आप gaming करकर आप Asus ROG Phone 2 को भी बूल जाओगे और अगर आप PUBG Mobile स्ट्रीम करने की सोच रहे हो तो यह tablet आपके लिए काफी अच्छा होने माला है क्यूंकि आपको snapdragon 865 प्लस वाला latest processor देखने को मिलेगा जो काफी मलब तगड़ाऊ सा flagship processor है और आपको वह आसस ROG Phone 3 जो 22 July को इंडिया में लाउंच हो रहा है उसमें भी आपको देखने को मिल जाएगा तो आप सोच सकते हो इस साल का जो flagship processor हो अगर इस tablet में यूज किया गया है तो इस tablet की performance कैसी होगी और दोस्तों यह tablet जहां तक बताया जा रहा है यह 5G को भी support करने को मिल जाएगा अब बात करते हैं प्राइस की तो अगर हम रियूमर्स की महने तो यह आपको इंडिया में एक्सपेक्टेड रुपी सेवन्टी थ्री थाउजन में देखने को मिल जाएगा जो काफी मतब एग्रेसव प्राइस है और अच्छी है क्योंकि इसमें आपको फ् कैसा वसूल हो जाएगा इसके उपर दोस्तों यही था आज किस वीडियो में आश्या करता हूं आपको यह वीडियो पस्तान रहे होगी तो इस वीडियो को लाइक कर दिना बाकि अगर आप चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना बैल आइकन को प्रेस कर देना और इस